Namaskar Dosto, मेरा नाम है शारदा। More Tasty Food पर आपका स्वागत है। आज मैं आपके साथ नींबू से बनने वाली चटनी की रेसिपी शेयर करूंगी। इसे हम बिना तेल के बनाएंगे और बिना धूप दिखाए बनाएंगे, तब भी आपकी ये चटनी कई साल ख़राब नहीं होगी, इसलिए वीडियो को पूरा देखें। सबसे पहले यहाँ ये मैंने 750 ग्राम पके हुए नींबू लिए हैं, जिन्हें साफ पानी से धुल लिया है। अब देखिए पानी नींबू का पूरी तरह से सूख चुका है। जब भी हम कोई अचार या चटनी बनाएं तो नमी नींबू में बिल्कुल भी नहीं होनी चाहिए। आज मैं नींबू से चटनी बना रही हूँ, तो सारे नींबू को मैंने बारीक बारीक पीसेस में काट लिया है, क्योंकि बाद में मुझे इसे मिक्सी में थोड़ा सा दरदरा पीसना है, जिससे हमारी चटनी अच्छे से बन जाए। और जो इसमें बीज हैं उन्हें भी सबको हमें अलग कर देना है। देखिए सारे नींबू से मैंने बीज अलग कर लिए हैं। अब हम क्या करेंगे, एक मिक्सी का जार लेंगे और जितने नींबू एक बार में आएंगे उतने डालकर दरदरा पीस लेंगे। एक बैच को देखिए बारीक क्रश कर लिया है। अब इसे बोल में डालेंगे। अब जो बाकी के कटे हुए पीसेस हैं उन्हें भी बिल्कुल इसी तरह पीस कर बोल में डाल लेंगे। आप देख सकते हैं सारे नींबू को क्रश करके मिक्सी के जार में मैंने बोल में डाल लिया है। अब हम नेक्स्ट स्टेप पर बढ़ते हैं। यहाँ मैंने गैस के ऊपर स्टील की कढ़ाई रख ली है। इसमें जो अभी हमने मिक्सी के जार में दरदरा नींबू के पीसेस को किया है, सारा का सारा कढ़ाई में डाल देंगे। गैस की फ्लेम मीडियम टू हाई के बीच रखेंगे और 7 से 8 मिनट इसे बिना चीनी डाले पहले ऐसे ही पकाएंगे, जिससे इसका थोड़ा जूस कम हो जाएगा। मीडियम फ्लेम पर 8 मिनट बाद देख रहे हैं तो देखिए इसका जूस काफ़ी कम हो गया है। अब इसमें मैं 500 ग्राम चीनी है इसे डाल दूंगी। तो यहाँ मीठा हम अपनी पसंद से थोड़ा कम ज़्यादा भी कर सकते हैं, लेकिन 750 ग्राम नींबू में 500 ग्राम चीनी का जो मेजरमेंट है वो ठीक रहता है। इतनी चीनी से चटनी हमारी खट्टी मीठी तीखी टेस्टी सी बन जाएगी। हम इसे बीच बीच में चलाते रहेंगे और जो कोई बीज इसमें अभी रह गया है उसे चम्मच से निकाल देंगे। फ्रेंड्स, जैसे ही चीनी मेल्ट होगी तो फिर से ये लिक्विड सा हो जाएगा। और अब हमें ये 20 मिनट के करीब और पकाना है। बीच बीच में चलाते रहेंगे। ये तो पक ही रहा है, तब तक हम इसमें डालने के लिए मसाला रोस्ट कर लेंगे। तो यहाँ मैंने गैस के ऊपर दूसरी कढ़ाई रख ली है। इसमें ये 2 चम्मच जीरा है, इसे डालेंगे। 2 चम्मच ही काली मिर्च है, इन्हें भी डाल देंगे। साथ ही 8 से 10 लौंग डालेंगे और चौथाई चम्मच अजवाइन डाल देंगे।
इन सभी को स्लो फ्लेम पर रोस्ट कर लेंगे। तो रोस्ट करने से जो इसका फ्लेवर है वो तो बढ़ ही जाएगा, साथ ही साथ टेस्ट भी बढ़ेगा और नमी भी इसकी ख़त्म हो जाएगी। मसाला रोस्ट हो चुका है, गैस की फ्लेम ऑफ करेंगे। अब इसमें मैं 4 पीपल हैं, इन्हें डाल दूंगी। इन्हें ज़्यादा रोस्ट करने की ज़रूरत नहीं होती, ये गैस बंद करने के बाद ही आप डालें। रोस्ट किए हुए मसाले को प्लेट में निकाल लेंगे। जब ये पूरी तरह से ठंडा हो जाएगा तब इसे बारीक पीसेंगे। दूसरी साइड में जो चूल्हे पर ये हमारा चटनी पक रही है, इसका भी मैं पूरा ध्यान रखे हुए हूँ, बीच बीच में इसे भी चलाती जा रही हूँ। और आप देखिए इसका चीनी डालने की वजह से कलर चेंज होता जा रहा है चटनी का। यही इसकी पहचान है कि हमारी ये चटनी अब पकने वाली है। इसे हम चेक भी करेंगे। दोनों उंगली और अंगूठे के बीच में देखिए इस तरह से एक ड्रॉप लेके देखें, ये शहद के जैसी चिपचिपी होनी चाहिए। और जब ये ठंडी होगी तब, अभी तो आपको थोड़ी लिक्विड सी दिख रही है, और भी ये गाढ़ी हो जाएगी। तो इस बात का हमें ध्यान रखना है, ज़्यादा इसे हमें गाढ़ा नहीं करना है। अब जो हमने अभी ड्राई रोस्ट करके मसाला पीस के रखा है ना, इस स्टेज पर उसे हम कढ़ाई में डाल देंगे। साथ ही 2 चम्मच सादा नमक है, इसे भी डालेंगे। और 2 बड़े चम्मच यहाँ मैं कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर है, इसे डाल रही हूँ। इसे कलर के लिए डाल रही हूँ क्योंकि तीखे के लिए तो हमने काली मिर्च डाली ही है। अब सभी को अच्छे से मिक्स करेंगे। अब देखिए आप चटनी का कलर कैसे चेंज होता चला जाएगा। दोस्तों, आपको मेरी वीडियो पसंद आ रही है तो प्लीज़ More Tasty Food को सब्सक्राइब ज़रूर करें। और हाँ, पास में जो बेल आइकन है उसे प्रेस करना ना भूलें, क्योंकि जब भी मैं कोई वीडियो अपलोड करती हूँ तो उसकी नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुँच जाएगी। और वीडियो देखने के बाद आप लाइक का बटन भी ज़रूर प्रेस कीजिए। ये नींबू की खट्टी मीठी तीखी चटनी बन चुकी है। 1-2 महीने खानी है तो आप इसे ऐसे ही रख लीजिए। और हाँ, यदि इसे आप ज़्यादा दिन के लिए, 1-2 साल के लिए स्टोर करना चाहती हैं तो इसमें आप चौथाई चम्मच ये सोडियम बेंजोइट पाउडर है जो किराना की दुकान पर आसानी से मिल जाता है, ये प्रिजर्वेटिव का काम करता है, इसे ज़रूर डालिए। ये हमें गैस बंद करने के बाद डालना है। डालकर अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। देखना अब ये चटनी आपकी सालों साल भी ख़राब नहीं होगी। चटनी को देखकर आ रहा है ना मुंह में पानी, ये बनी ही इतनी टेस्टी है। आप इस वीडियो को अपने प्यारे प्यारे फैमिली फ्रेंड्स में ज़रूर शेयर करें, जिससे वो भी इसका मज़ा ले सकें। दाल चावल सब्जी और गर्मा गर्म रोटी के साथ अगर थोड़ी सी साइड में ये नींबू वाली चटनी आप रख देंगे तो खाने का मज़ा दोगुना ही हो जाएगा। और जब ये पूरी तरह से रूम टेम्परेचर पर आ जाए तब इसे कांच के जार में भरकर आप कई साल तक स्टोर कर सकती हैं। Thanks for watching.